C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है। सफ़ा नंबर सत्तावन। Sabaq सात, नज़्म मेरी पतंग। नज़्म निगार महबूब राही।
कितनी प्यारी पतंग है मेरी, देखकर अक्ल दंग है मेरी। कैसे खुश रंग रंग हैं इसके, रंग क्या शोख शंग हैं इसके। आसमानों में जाके उड़ती है, डोलती है, अदा से मुड़ती है। डोर भी काटदार है इसकी, मिसले तलवार धार है इसकी। ऊपर उठती है, नीचे आती है, दाएँ और बाएँ घूम जाती है। जब कभी मैं उसे उड़ाता हूँ, जब कभी मैं इसे उड़ाता हूँ तो खलाओं में खुद को पाता हूँ। मुझको एक दिन बुलंद होना है, हर किसी की पसंद होना है। तेज करती उमंग है मेरी, कितनी प्यारी पतंग है मेरी।
महबूब राही, सफ़ा नंबर अट्ठावन। मश्क, लफ्ज़ और मानी।
खुश रंग,
अच्छे रंग वाला, तेज भड़कीला, धारदार, तरह जैसा।
शोख शंग, काटदार, मिस्ल, खला,
ज़मीन से ऊपर का वो हिस्सा जहाँ ज़मीन की कशिश ख़त्म हो जाती है। स्पेस।
उमंग।
जोश, वलवला। गौर कीजिए।
उड़ती हुई पतंग को देखकर बच्चे के दिल में भी बुलंदी तक पहुँचने और कामयाब होने की उमंग पैदा होती है। वो भी पतंग की तरह ऊंचाइयों पर पहुँचना चाहता है। शोखो शंग में वाव से दो लफ्जों को जोड़ा गया है। यहाँ वाव और के मानी में इस्तेमाल हुआ है। इस तरह के लफ्जों में वाव को पहले लफ्ज के आखिरी हर्फ के साथ मिलाकर पढ़ते हैं।
सोचिए, बताइए और लिखिए।
एक, पतंग देखकर बच्चे की अक्ल क्यों तंग है?
दो, पतंग की डोर कैसी है?
तीन, पतंग बच्चे में कौन सी उमंग पैदा करती है?
सफ़ा नंबर उनसठ। चार, पतंग उड़ाते हुए बच्चा खुद को कहाँ पाता है?
पाँच, इस नज्म में बयान की गई पतंग की चंद खूबियाँ लिखिए।
नज्म के मुताबिक मिसरों के जोड़ मिलाइए।
कितनी प्यारी पतंग है मेरी,
तो खलाओं में खुद को पाता हूँ।
डोर भी काटदार है इसकी,
हर किसी की पसंद होना है।
कैसे खुशरंग रंग है इसके।
देखकर अक्ल दंग है मेरी।
जब कभी मैं इसे उड़ाता हूँ,
रंग क्या शोख शंग हैं इसके।
मुझको एक दिन बुलंद होना है।
मिस्ल तलवार धार है इसकी। इन लफ्ज़ों के मुतज़ाद लिखिए।
बुलंद, आसमान, दाएँ, ऊपर, खुश रंग, तेज, दिन, उठना।
खुश रंग दो लफ्ज़ों खुश और रंग से मिलकर बना है। इसके मानी है अच्छे रंग वाला या वाली। आप भी खुश लगाकर छह अल्फाज लिखिए, जैसे खुश मिजाज, लफ्ज़ बना खुश मिजाज। सफ़ा नंबर साठ, पढ़िए, समझिए और लिखिए।
यहाँ दी हुई तस्वीरों को गौर से देखिए। इस तस्वीर में शख्स पंडित जवाहरलाल नेहरू, जगह लाल किला, चीज़ झंडा। किसी शख्स, जगह या चीज़ के नाम को इस्म कहते हैं। इस्म की दो किस्में हैं, इसमें ख़ास यानी मारफा, इसमें आम यानी नकरा। यहाँ तस्वीरों में कुछ मिसालें दी गई हैं इसमें ख़ास मारफा की। पहली तस्वीर है महात्मा गांधी की, दूसरी तस्वीर में हिंदुस्तान का नक्शा है और तीसरी तस्वीर ताजमहल की है। किसी ख़ास शख्स, जगह या चीज़ के नाम को इसमें ख़ास कहते हैं। इसे इसमें मारफा भी कहते हैं, जैसे महात्मा गांधी, हिंदुस्तान और ताजमहल वगैरह।
सफ़ा नंबर इकसठ।
इसमें नकरा, इसमें आम यानी नकरा। मिसाल के तौर पर यहाँ तीन तस्वीरें दी गई हैं। पहली तस्वीर में एक लड़की, दूसरी तस्वीर में पहाड़, तीसरी तस्वीर में किताब। किसी आम शख्स, जगह या चीज़ को इसमें आम कहते हैं। इसे इसमें नकरा भी कहते हैं, जैसे लड़की, पहाड़ और किताब वगैरह।
यहाँ दी हुई पतंगों पर कुछ नाम लिखे हैं। इन पतंगों में डोर नहीं बंधी है। इनमें डोर बांधकर सही बच्चे के हाथ में दीजिए। एक बच्चे का नाम है इसमें ख़ास और दूसरे बच्चे का नाम है इसमें आम। पतंगों पे जो लफ्ज़ लिखे हैं वो हैं गंगा, झील, कुतुब मीनार, मुंबई, तलवार, आरिफ, कलम, पतंग, हिमालय, गाड़ी। सफ़ा नंबर बासठ। काटदार, तेज धार वाले के मानी में इस्तेमाल हुआ है। ये दो लफ्ज़ों काट और दार से मिलकर बना है। यहाँ दिए हुए लफ्ज़ों के बाद दार लगाकर लफ्ज़ बनाइए और खाली जगहों में उनके मानी लिखिए।
लफ्ज़ हैं शान, हवा, माल, ईमान, दुनिया, मज़े, जान, समझ।
बुलंद आवाज़ से पढ़िए और खुशखत लिखिए।
खुश रंग, मिस्ल, खला, उमंग, शोख शंग।
सफ़ा नंबर तिरसठ। पतंग पर पाँच जुमले लिखिए। अमली काम। यहाँ दिए हुए खानों में पतंगे बनाइए और रंग भरिए। इसी के साथ ये Sabaq यहीं पर ख़त्म हुआ। समय रिकॉर्डिस्ट बटीलैंग लिंगदोह, समय फनकार परवेज़ गौहर और शिमाइला परवेज़। एडिटिंग, हिदायतकार और तख्लीककार विमलेश चौधरी। पेश करदा C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.